हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। गाइस आज हम लोग स्टैंडर्ड ट्वेल्थ का TRANSITION AND INNETRANSITION ELEMENTS की इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और रिपीटेडली फ्रीक्वेंटली पूछते हैं, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे गाइस। ठीक है, अब गाइस ये जो आठ मार्क का चैप्टर है, ठीक है, जो TRANSITION AND INNETRANSITION ELEMENTS total weightage उसका आठ मार्क का है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट कौन-कौन से टॉपिक्स है ये हम लोग यहाँ पे समझेंगे, जिससे कि आपको शायद हेल्प हो जाएगी कि कौन से टॉपिक को आपको ज़्यादा फोकस करना होगा। बट बिफोर दैट गाइस, अगर आपको हमसे वन टू वन इंटरेक्ट करना है और हमसे पूरी केमिस्ट्री पढ़ लेनी है तो गाइज आप हमारा जो ऐप है वो डाउनलोड कर सकते हो, Pradeep Giri school and college, और वहाँ से आप हम वन टू वन पढ़ सकते हैं, जहाँ पे आप यू नो सारे कोर्सेज हमारे अवेलेबल है विद द ऑल द सब्जेक्ट। तो गाइज वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइज देख लेते हैं कि TRANSITION AND INNETRANSITION ELEMENT में कौन-कौन से टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है, जो कि बोर्ड एग्जाम में रिपीटेडली पूछे हैं एंड आ सकते हैं। यहाँ पे बच्चों हमें एक चीज ध्यान में रखनी है कि पहले तो electronic configuration, what is transition element? Transition element यानी डी ब्लॉक एलिमेंट है बच्चों, एंड INNETRANSITION ELEMENT ये D block element, right, this one is D block, और INNETRANSITION ELEMENT यानी बच्चों एफ ब्लॉक एलिमेंट। तो अगर एलिमेंट्स है एक पर्टिकुलर ब्लॉक से बिलोंग करता है तो फिर वहां पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे आपको ध्यान में रखना है। अब बच्चों इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आपको स्पेशली डी ब्लॉक में टोटल चार सीरीज मिल जाएंगे, three D series, four D series, five D series and six D series, but आपको सिर्फ लर्न करना है थ्री डी सीरीज। ठीक है, electronic configuration, electronic configuration of three D series, three D series मतलब थर्ड ऑर्बिटल के थर्ड थ्री डी ऑर्बिटल में वैलेंस शेल एंटर होता है दोस्तों। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी सीरीज कहां से आती है, एटॉमिक नंबर 21 से लेके 30 तक। एलिमेंट कौन सा है, स्कैंडियम, स्कैंडियम से जिंक तक। तो इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको लर्न कर लेना बहुत आसान है दोस्तों। सिमिलरली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको थ्री डी सीरीज तो हो ही गया, साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के लिए भी कंप्लीट कर लेना है। एफ ब्लॉक एलिमेंट में दो सीरीज आएंगे बच्चों, और दो सीरीज कौन सी है, lanthanide series and actinide series. तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे फोकस करना, ये दो मार्क का क्वेश्चन वहां पे आता है। उसके बाद फिर बच्चों यहाँ पे आपको जो ट्रेंड्स इन प्रॉपर्टीज है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ट्रेंड इन प्रॉपर्टीज। अब प्रॉपर्टीज कौन कौन सी है देखो, तो प्रॉपर्टीज है एटॉमिक रेडियस, उसके बाद फिर आपको फोकस करना है ionization enthalpy, electronegativity, electron gain enthalpy, उसके बाद आ जाएगा formation of a coloured compound, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ अलॉय, मैं शॉर्ट में यहाँ पे लिख रहा हूँ, then formation of interstitial substance, formation of interstitial compound, उसके बाद मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज है, ठीक है। अ, तो ये सारे प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे एटॉमिक रेडियस, आयोनाइजेशन एंथैल्पी तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड कंपाउंड ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हाँ, and one more catalytic properties, या कैटालाइटिक प्रॉपर्टीज, तो why TRANSITION ELEMENTS use as a catalyst, ये भी एक, अ, आपको क्वेश्चन आ जाएगा, क्यों, अ, अ, कैटालिटिक प्रॉपर्टीज इन्वॉल्व करता है, because they use to decrease the activation energy, that's why they are use as a catalyst in a specific reaction. तो ये उसका आंसर है दोस्तों। तो ट्रेंड्स इन प्रॉपर्टीज आपको ध्यान में रखनी है, इसके ऊपर दो मार्क का क्वेश्चन ज्यादातर आता है और ये प्रॉपर्टीज लिखी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एंड देन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में तो हमने पढ़ा ही, राइट। इसके बाद फिर हम बच्चों आ जाएगा एक topic, that is compounds of chromium and manganese. Chromium का कंपाउंड कौन सा है, तो K two C R two O seven, and manganese का कंपाउंड कौन सा है, के एम एन ओ फोर। अब इसके सारे preparation method, chemical properties, uses, physical property ये आपको लर्न करनी होगी। Preparation method of K two C R two O seven, preparation method of K M N O four तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसके ऊपर आपको फोकस करना है along with the uses. Uses एक मार्क के लिए पूछता है, दो यूज आपको याद रखना है, ठीक है। अ, जैसे हमने, अ, प्रीवियस चैप्टर जो कि हमारा that is seventh lesson element of group 16 17 18, वहां पे बहुत सारे कंपाउंड और उनके सारे यूजेस है और वो नंबर ऑफ टाइम पूछा है दोस्तों। तो ये यूजेस आपको ध्यान में रखना है। दो यूज मैक्स टू मैक्स चार यूज कर लो, क्योंकि वो दो मार्क के लिए ही क्वेश्चन पूछेंगे, उससे ज्यादा क्वेश्चन पूछेंगे नहीं, आई मीन उससे ज्यादा मार्क के लिए नहीं पूछेंगे। तो K two C R two O seven के कंपाउंड्स, के एम एन ओ फोर ये कंपाउंड है, उसकी पूरी प्रॉपर्टीज ये आपको ध्यान में रखनी है, उसके ऊपर फोकस करना है। ज्यादातर केमिकल रिएक्शंस अवॉइड करना चलेगा, but, uh, uses and preparation method इसके ऊपर ज्यादा फोकस करना आपको, वहां से क्वेश्चंस ज्यादा आने के चांसेस है दोस्तों। उसके बाद फिर यहाँ पे टॉपिक है दोस्तों दैट इज मेटलर्जी। अब मेटलर्जी में extraction of ore, types of metallurgy, what is ore, what is mineral, ठीक है। वो, अ, जन मेटलर्जी के सारे टर्म्स जो है वो बोर्ड एग्जाम में आए हैं, जैसे कि गैंग पार्टिकल यानी इंप्योरिटी, फ्लक्स क्या है, ठीक है। तो दिस सॉर्ट ऑफ, uh, से टर्म जो एक एक मार्क के लिए, मिनरल क्या है, और क्या है, टाइप्स ऑफ मेटलर्जी का, इलेक्ट्रोमेटलर्जी शायद से पूछा था एक बार, फ्लक्स क्या होता है, ठीक है, what is smelting process, what is roasting process, तो ये सारी प्रोसेस पूछता है मेटलर्जी के लिए। ये एक एक मार्क के लिए टर्म आता है, एंड देन जो रोस्टिंग एंड स्मेल्टिंग प्रोसेस है वो दो मार्क के लिए बच्चों आता है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। और के जो, अ, डिफरेंट मेटल के ओर्स है उनके फॉर्मूलेज भी पूछेंगे, जैसे जिंक, जिंक के ओर हो गए, अ, आयरन के ओर हो गया, हेमेटाइट एंड ऑल, तो ये गाइज आपको पूछेंगे, तो इससे मेटलर्जी से रिलेटेड वो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। तो and finally uses, uses of this D block element, uses of D block element, ठीक है। तो डी ब्लॉक एफ ब्लॉक भी डाल देता हूं मैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट ये आपको करना होगा क्योंकि यूजर्स के ऊपर दो मार्क का क्वेश्चन आएगा। तो ये, ये सिंपली ये डी मार्क के लिए, डी ब्लॉक एलिमेंट के लिए, और जो कॉमन है उसके एफ ब्लॉक से रिलेटेड तो वो भी मैंने यहाँ पे प्लेस कर लिया, जैसे कि electronic configuration D block element का three D series and F block element का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लैंथेनाइड एक्टिनाइड के लिए, trends in properties D block element के लिए ये सारी प्रॉपर्टीज हो गई। And then after compounds of chromium and manganese, metallurgy, uses of D block element, F block element. अब यहाँ पे एफ ब्लॉक एलिमेंट के लिए स्पेशली एक टॉपिक है that is called lanthanide contraction दोस्तों, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Lanthanoid contraction, what is lanthanide contraction, okay, ये क्वेश्चन आया था और रिपीटेडली पूछा गया है। Even similarities and differences of lanthanide and similarities and differences of lanthanide and actinide series, ठीक है, lanthanide series and actinide series, तो ये दोनों डिफरेंस एंड, uh, सिमिलैरिटीज ये पूछते हैं, ये भी दो दो मार्क के लिए क्वेश्चन आएगा, चार चार पॉइंट आपको ध्यान में रखना। तो ये सारे टॉपिक बच्चों इंपॉर्टेंट है, जो कि बड़ा चैप्टर है, एक, एक पेपर, um, you know, uh, से, uh, वन का एक, uh, last lesson, but one of the big lesson, क्योंकि उसका टोटल वेटेज है आठ मार्क का और पूरा थियोरी बेस है। कुछ रिएक्शंस आपको एक या दो मार्क के लिए रिएक्शन आएगा, मैक्सिमम तो पूरा थियरी आएगा दोस्तों। और ये सारी जो थियरी मैंने कहा विद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये ट्रेंड्स इन प्रॉपर्टीज, हार्डली एक एक लाइन का आंसर है दोस्तों। एंड देन यहाँ पे मेटलर्जी में एग्जैक्टली कौन से टर्म इंपॉर्टेंट होता है, ये, अ, ओर्स कौन से हैं, एंड देन ओर्स के formulas, and then uses of D block element, F block element, F block element में स्पेशली लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, उसके साथ एंटीनाइड एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन भी आप कह सकते हैं, and the similarities between lanthanide and actinides. तो ये गाइज आपको ध्यान में रखना है, ये आपको डेफिनेटली अच्छे मार्क्स देके जाएगा। होपफुली गाइज आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर देना। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ न्यू वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, तब तक बाय बाय एंड टेक केयर।